हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के जितने भी वीडियोस हैं सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। ज़रूर आप चाहो तो सारे वीडियोस को स्टडी कर सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को सिलेक्ट करके ऑल भी आप लोग चाहो तो सिलेक्ट कर सकते हो। FREE STOCK MARKET CLASSES इसको भी फॉलो कर लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा है कि स्टॉक मार्केट में बहुत सारी चीज़ें रिपीट होती रहती है एंड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं वो हम लोगों ने क्या करने होते हैं, नोट करके रखने होते हैं, वरना इतना डेटा बाज़ार में अवेलेबल है कि हर डेटा को याद रखना मुश्किल हो जाता है। सो इवन दो हम लोग इन्वेस्टर हैं, हम लोग कोई ट्रेडर नहीं है, बट फिर भी इस स्टॉक के ऊपर कल के दिन आप लोगों ने खास नज़र यहाँ पे रखने हैं। मैं कोई ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग जाके शॉर्ट सेल करो या फिर बाय करो, सेल करो, एग्जिट करो, बिल्कुल भी नहीं। मेरा जो बताने का जो रीज़न है उसके पीछे दो यहाँ पे बड़ी बातें हैं जो कि आप लोगों को पता यहाँ पे होनी चाहिए। सो कल के दिन की बात करें दोस्तों, ये जो एक स्टॉक है जिससे रिलेटेड मैं बात कर रहा हूँ उसके ऊपर हम कह सकते हैं बहुत बड़ा दबाव हो सकता है, एक बहुत बड़ा प्रेशर यहाँ पे हो सकता है। एंड ऐसा क्यों, उसके पीछे का बहुत बड़ा वैलिड रीज़न मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। सो दोस्तों, अगेन कह रहा हूँ, जल्दबाजी मत कर लेना, उसके पीछे का रीज़न आप लोगों को समझ में यहाँ पे आना चाहिए, वो प्रोसेस क्या रहती है वो समझ में आना चाहिए। तो एक एक पॉइंट को कवर यहाँ पे कर लेते हैं। सो कितने रीज़न है देखा गया तो वन प्लस टू, मतलब दो रीज़न है हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। सो दोस्तों, उस रीज़न को हम लोगों ने यहाँ पे स्टडी करना है। देखिए, सबसे बहुत ही अच्छी तरीके से समझ लेना, कल है दस जनवरी, ठीक है, तो ये डेट आप लोगों के सामने लिखा है और इस कंपनी में एक इवेंट यहाँ पे कल हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे कंपनीज में भी होता है, बट इस कंपनी के लिए ये इवेंट थोड़ा सा और स्पेशल बनता है। ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर्स ऑलरेडी बाजार में आ चुके हैं। बहुत अच्छी तरीके से सुन लेना दोस्तों, नंबर कंपनी के ऑलरेडी बाजार में आ चुके हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर मैं इसको नहीं दिखा सकता क्योंकि वहाँ पे कुछ टेक्निकली एरर आ रहा है, आप लोग चाहो तो चेक कर सकते हो। तो इस कंपनी के अभी के जो नंबर्स थे क्वार्टर थ्री के, जब वो नंबर प्रेजेंट हुए, मैं बहुत ही अच्छी तरीके से स्टॉक को ऑब्जर्व कर रहा था, उस स्टॉक में हम लोग को गिरावट देखने को मिली। मतलब, मतलब बिल्कुल साफ है कि बाजार को उनके नंबर इतने खास नहीं लगे, ठीक है। तो एक बात तो पता चली कि नंबर से बाजार इतना ज़्यादा कोई इंटरेस्टेड तो या फिर इंप्रेस यहाँ पे नहीं हुआ। जैसे कि आप देख सकते हैं, देखिए दिसंबर क्वार्टर की बात करें, कंपनी का सेल्स देख लेना 98 से 102 हुआ है। सो इतना कोई बड़ा जंप नहीं है, राइट, बहुत ही फ्लैट जंप है। एक्सपेंस भी अगर आप देखोगे तो उसी प्रोपोर्शनेट में 56 का 58 हुआ है। सो थोड़ा सा हल्का सा ऑपरेटिंग प्रॉफिट 43 से 44 करोड़ हो गया। एक करोड़ की जंप आप बोल सकते हो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तो बिल्कुल सेम है। सो क्वार्टरली इतना कोई ग्रेट परफॉर्मेंस यहाँ पे नहीं है। अदर इनकम में आप लोगों को एक करोड़ की एक्स्ट्रा जंप देखने को यहाँ पे मिलेगी। इंटरेस्ट इन से रिलेटेड कोई बात नहीं है एंड डेप्रिसिएशन बिल्कुल सेम देखने को मिल रहा है। सो इसीलिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखोगे तो ये 41 और ये एक्चुअल में ये 42 है। 43 क्यों मैं कंसिडर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे अदर इनकम हम लोग को थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल रहा था एक, चलो वो, वो भी पकड़ लेते हैं। प्लस यहाँ पे हम लोग को थोड़ा सा डाउन परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, तो नेट प्रॉफिट कितना हो गया, 30 का 32। सो इतना कोई ग्रेट परफॉर्मेंस नहीं रहा। हाँ नो डाउट आप बोल सकते हैं 30 का 32 है, जंप तो है, बट इतना कोई मीनिंगफुल जंप हम लोग को देखने को नहीं मिली है। सो कंपनी के परफॉर्मेंस कैसे थे, फ्लैट थे आप बोल सकते हो, ओके ओके परफॉर्मेंस थे, नथिंग ग्रेट। एंड इसी के चलते क्या देखने को मिला, स्टॉक में हम लोग को गिरावट भी देखने को मिली थी। कोई बड़ा क्रैश नहीं हुआ है जैसे कि जेएम ब्रेवरीज में हुआ था, एक नॉर्मल गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। मार्केट ने थोड़ी सी नाराजगी यहाँ पे जरूर दिखाई है। सो ये एक ऑलरेडी रीजन अवेलेबल है कि बाजार के नंबर्स इसके कैसे थे, इतने कोई खास नंबर यहाँ पे नहीं थे। सो दोस्तों ये कंपनी कल के दिन स्पेशल क्यों बनती है, क्योंकि दोस्तों इस कंपनी के कल के दिन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर का यस 30 दिन खत्म होते हुए देखने को मिल रहा है। लॉकिंग पीरियड की बात करूँ, जैसे मैंने कहा कि क्या लॉकिंग पीरियड इसके पहले भी खत्म नहीं हुआ, कितने सारे कंपनीज के हुआ, स्टार हेल्थ का हो गया था, टेगा इंडस्ट्री का हुआ था। सो इस कंपनी का भी लॉकिंग हम लोग को खत्म होते हुए देखने को मिल रहा है। बट यहाँ पे एक एक्स्ट्रा तड़का किसका लग गया कि कंपनी के जो नंबर्स थे क्वार्टर थ्री के, वो भी हम लोग को लॉकिंग खत्म होने से पहले देखने को मिले हैं। सो यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर बहुत बड़ा कॉल ले सकते हैं, कॉल ले सकते हैं मतलब डिसीजन ले सकते हैं कि क्या उनको इस कंपनी में रहना है या फिर सिर्फ ऊपर ऊपर से जो मलाई खाने का जितना अपॉर्चुनिटी मिला था उसी के लिए क्या वो यहाँ पे आए थे, तो वो देखना इंटरेस्टिंग रहने वाला है। पर सर वो रूल बदल चुका है एंकर इन्वेस्टर का अभी 90 डेज के बाद, तो दोस्तों वो फर्स्ट अप्रैल से हम लोग को वो सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। पुराने जितने भी I P Os आए हैं उससे रिलेटेड एंकर इन्वेस्टर को 30 डेज का ही लॉकिंग पीरियड देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो इसीलिए दोस्तों कल की दिन की अगर मैं बात करूँ तो जो कंपनी है उसका नाम है आनंद राठी वेल्थ। ये कंपनी के ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे बना के रखना है। सो, जैसे मैंने कहा यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 194 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट एंकर इन्वेस्टर ने यहाँ पे किया था। अच्छा ये डिसेंट अमाउंट है हम लोग कह सकते हैं। एंड खास करके रिजल्ट इतने कोई खास नहीं, अगर रिजल्ट अच्छे होते तो हम लोग शायद से कहते कि एंकर इन्वेस्टर यहाँ पे ज़रूर विचार करते, बट अभी रिजल्ट भी इतने कोई खास नहीं थे, ओके ओके नंबर्स थे, बैड भी नहीं गुड भी नहीं, बीच आप बोल सकते हो फ्लैट परफॉर्मेंस। तो इसीलिए एंकर इन्वेस्टर हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कल एग्जिट भी कुछ यहाँ पे एग्जिट भी लेने की भी कोशिश यहाँ पे कर सकते हैं। एंड अगर वो एग्जिट यहाँ पे लेना चाहते हैं तो यूजुअली हम लोग को क्या देखने को मिलता है, गैप डाउन ओपनिंग ही यूजुअली हम लोग को देखने को मिल जाती है। शुरुआत से ही वो बिक-, बिकवाली के मूड में हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ ये पॉसिबिलिटी वाली बात है, ये ऑब्जर्वेशन आप लोगों ने रखना चाहिए। हम इसका कोई गारंटी वाली स्कीम नहीं बेच सकते कि ऐसा ही होगा करके, वो देखना पड़ेगा कि क्या वाकई में एंकर इन्वेस्टर इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए आए थे या फिर बस वो ऊपर ऊपर का जो प्रॉफिट यहाँ पे फायदा मिल रहा था, आईपीओ की जो गंगा यहाँ पे बह रही थी उसमें चल मतलब आगे बढ़ने के लिए यहाँ पे आ रहे थे। तो कल के दिन की बात करूँ दोस्तों तो ANAND राठी इस कंपनी के ऊपर मेरी तो बहुत ही अच्छी खासी फोकस यहाँ पे रहने वाली है। मैं डिस्क्लेमर दे दूँ, ये कोई कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में तो नहीं है, बट स्टडी करने के लिए आप लोगों ने भी इस कंपनी को ज़रूर ऑब्जर्वेशन के अंडर, वॉच लिस्ट के अंडर ज़रूर यहाँ पे ऐड करके रखना चाहिए। सो, इसीलिए ये वीडियो यहाँ पे बनाया था कि आप लोगों को समझ में आना चाहिए। पाँच दिन की बात करूँ तो थोड़ा सा मैं आप लोगों के सामने ये रिफ्रेश कर लेता हूँ, तो लेटेस्ट परफॉर्मेंस भी हमारे सामने यहाँ पे आ जाएगा। सो, पाँच दिन का चार्ट पैटर्न आपको हरा भरा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, नो डाउट, क्योंकि यहाँ पे तेज़ी भी आई थी, बट उसके बाद इतना कोई खास परफॉर्मेंस तो देखने को नहीं मिला है। एक महीने की बात करें तो 6.25% राइट, या फिर जहाँ से जो शुरुआत हुई है फोर्टीन दिसंबर से, सो फोर्टीन दिसंबर से अभी तक अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो अच्छा खासा ही हम लोग को थोड़ा बहुत तो जंप देखने को मिला है। सो क्या एंकर इन्वेस्टर इसका फ़ायदा उठाएंगे या फिर जो गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है क्योंकि कंपनी के नंबर इतने कुछ खास नहीं आए थे, तो इसलिए एंकर इन्वेस्टर एग्जिट करने की कोशिश करेंगे, तो ये कल हम लोग को दूध का दूध पानी का पानी होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो ANAND राठी इस कंपनी के ऊपर जरूर आप लोग फोकस बना के रख सकते हो। अगर कंपनी के बाकी फंडामेंटल्स पैरामीटर्स की अगर मैं बात करूँ तो ओके ओके परफॉर्मेंस वाली कंपनी, बाकी ज़्यादा डेटा अवेलेबल नहीं है क्योंकि जस्ट अभी अभी कंपनी बाजार में यहाँ पे आई हुई है। अगर आप चाहो तो इस कंपनी का पीएनएल भी देख सकते हो, बारह मंथ का डेटा वो तो अवेलेबल यहाँ पे रहता ही है, तो इतना कोई खास नहीं है, ओके ओके परफॉर्मेंस वाली कंपनी है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। मैं थोड़ा सा नेट प्रॉफिट आपको दिखा देता हूँ, fifty, sixty five, seventy one and forty four. तो एक ओके ओके परफॉर्मेंस है, पचास गया, देन सिक्सटी फाइव गया, देन सेवेंटी वन गया, देन सीधा फोर्टी फोर यहाँ पे आते हुए देखने को मिल रहा है। सो ठीक है, नॉर्मल कंपनी है। इसके कॉम्पिटिटर्स भी अगर आप देखोगे फाइनेंस या फिर इन्वेस्टमेंट वाले जो कंपनीज रहती है तो यहाँ पे तो बड़े-बड़े कंपनीज है, बजाज फाइनेंस, फिनसर्व है, उसमें अगर आप देखोगे तो हम लोग को ये बहुत ही लोअर लेवल पे ये कंपनी अभी तक तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इस कंपनी को आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ मेहनत करना पड़ेगा। अभी तो बहुत ही छोटी कंपनी है, ढाई हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है। सो अगेन कह रहा हूँ, यहाँ पे नोट करके रख लेना, ANAND राठी इस कंपनी को कल आप लोगों ने खास रडार के ऊपर रखना है। अगेन समराइज कर रहा हूँ यहाँ पे कि एंकर इन्वेस्टर का 192 करोड़ का लॉकिंग खत्म होने जा रहा है, जो कि एक नॉर्मल बात है, बहुत सारे कंपनीज के होते हैं, बट इनके पास एक्स्ट्रा क्वार्टर थ्री के ओके ओके नंबर्स या फिर आप थोड़ा सा खराब नंबर भी बोल सकते हो, वो एक तड़का यहाँ पे लग चुका है। सो इसके पॉसिबिलिटी थोड़ी और भी ज़्यादा हो सकती है कि एंकर इन्वेस्टर कुछ ना कुछ एंकर इन्वेस्टर यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं। तो देख लेते हैं कल क्या कोई एक्चुअल में प्रॉफिट बुकिंग होती है भी या नहीं। सो आशा करता हूँ आपको मेन कंसेप्ट समझ में आएगा, तो चाहो, चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।